Hello, this is Dharender Singh and welcome to Dharender Singh channel. इस वीडियो में हम समझने वाले हैं entrepreneurship के बारे में। entrepreneur का पूरा मीनिंग इस वीडियो में समझने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हम समझने वाले हैं मीनिंग इसका। entrepreneur क्या होते हैं, entrepreneur और बिजनेसमैन में फ़र्क क्या होता है, entrepreneurship होती क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। entrepreneur होता क्या है आखिरकार। entrepreneur एक पर्सन, कोई भी पर्सन जो कि अपना एक बिजनेस, देखिए बिजनेस सबसे पहले कि बिजनेस जो होता है और entrepreneur में फ़र्क क्या होता है। एक बिजनेसमैन है और एक entrepreneur है, दोनों का काम यही है। ये भी बिजनेसमैन है, ये बिजनेस चलाता है और ये भी बिजनेस ही है, लेकिन इन दोनों में एक हल्का सा फ़र्क है। वो फ़र्क ये है कि बिजनेसमैन जो है वो ट्रेडिशनल अप्रोच से बिजनेस करता है, यानी कि जो बनी बनाई जो भी स्ट्रक्चर है बिजनेस का, कोई बनी बनाई इंडस्ट्री है, जैसे कि कोई भी क्लॉथ की इंडस्ट्री है, तो उसमें एक छोटी सी अपना एक बिजनेस करता है, ट्रेडिंग करने वाला, या कोई भी दुकान खोल ली तो वो बिजनेस करता है ट्रेडिशनल अप्रोच से। लेकिन जो entrepreneur है वो चेंज लाता है, इकोनॉमी में पूरा चेंज लाता है, वो एक नई इंडस्ट्री लाता है, एक नया अप्रोच लाता है बिजनेस की, जैसे कि न्यू सेक्टर। जैसे कि एक एग्जांपल दूँ बहुत बढ़िया, वो जैसे कि जोमेटो, स्विगी, तो इसने अपनी पूरी भी अपने इस पूरे सेक्टर में चेंज ला दिया। ऐसा किसी ने नहीं आज तक करके दिखाया था कि जो फूड की जो इंडस्ट्री है वो भी ऑनलाइन डिलीवरी की, वो इतना ज़्यादा बदल जाएगी। जोमेटो और स्विगी ने उसमें धमाका करा हुआ है। तो ये है entrepreneur, जिन्होंने अपनी इकोनॉमी में कुछ अलग करते हैं, कुछ चेंज लाते हैं, और दो इकोनॉमी में पूरी ग्रोथ होती है उसकी वजह से वो होते हैं entrepreneur. यानी कि जो नई तरीके से बिजनेस करते हैं, नई अप्रोच से, और वो खुद ही अपना सब कुछ रिस्क उठाते हैं। जो अपने पैसा, अपना लेबर कि बिजनेस चले या ना चले, वो उसके ऊपर डिपेंड होता है। सारा कुछ रिस्क जो उठाता है वो होते हैं entrepreneur. तो थोड़ा इसको डीप में समझने की कोशिश करते हैं, आप बुक में चलते सीधा। तो entrepreneur का जो मीनिंग है वो अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग होता है। जैसे कि ले मैन है, जैसे कि आप और मैं, या जो ले मैन है जिसका कोई भी मतलब कि नाता नहीं है, कोई भी जैसे कि कोई भी प्रोफेशन में नहीं है, तो entrepreneur उसके लिए क्या है, जो अपना बिजनेस या कोई इंडस्ट्री स्टार्ट करता है, है ना। बिजनेस या इंडस्ट्री कोई भी अगर स्टार्ट करता है वो entrepreneur है उसके लिए। लेकिन जो पर्पस है, जो इकोनॉमिस्ट है, उसके लिए entrepreneur का मतलब क्या है? entrepreneur उसके अंदर मतलब है जो कि प्रोडक्शन के लिए जितने भी फैक्टर होते हैं, जैसे कि मटेरियल, लेबर, जो कि सारा का सारा जो प्रोडक्शन करता है खुद ही अपने पैसों से, वो होता है entrepreneur. जो साइकोलॉजिस्ट है उसके लिए entrepreneur का मतलब है जो कि अपने पूरे ऊपर रिस्क उठाता है, उठाता है और अलग अलग अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर करता है, उसके लिए साइकोलॉजिस्ट के लिए entrepreneur है। बिजनेसमैन के लिए क्या है? बिजनेसमैन के लिए entrepreneur का मतलब है जो कि अपनी कैपेबिलिटी को पहचानता है और अपॉर्चुनिटी एक्सप्लोर करता है। यानी कि जहाँ पर बिजनेस में अपॉर्चुनिटी है, जहाँ पर पैसा ज़्यादा है और चेंज लाता है एनवायरनमेंट में, उसे हम वो कहते हैं entrepreneur. बिजनेसमैन के लिए अलग है entrepreneur और सबके लिए अलग है, लेकिन इसमें कॉमन एजेंडा तो यही है ना, entrepreneur वही है जो कि चेंज लाता है इकोनॉमी में, ठीक है, जो कि कुछ भी छोटा या बड़ा बिजनेस स्टार्ट करता है अपने रिस्क उठा के और अपने पैसों से, अपनी लेबर और कैपिटल खुद ही उठाता है, वो होता है entrepreneur. तो बिजनेस कोई भी हो सकता है, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग हो सकता है, ट्रेडिंग हो सकता है, मतलब कि कुछ मिला के ट्रेडिंग लाता है, जो खुद चेंज लाता है ना, वो होता है entrepreneur. यानी कि खुद ही कोई एक नई इंडस्ट्री में फॉर्म कर रहा है, कोई नया सेक्टर फॉर्म कर रहा है और खुद ही अपने रिस्क उठा के अपना कोई भी बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, तो वो होता है entrepreneur. तो entrepreneur का जो वर्ड है वो ड्राइव हुआ है फ्रेंच वर्ड एंटरप्रेन्योरी से, जिसका मतलब होता है टू अंडरटेक। टू अंडरटेक क्या? रिस्क, यानी कि अपने जोखिम उठाना, जोखिम कहते हैं हिंदी में, तो जोखिम उठाना उसे कहते हैं हम entrepreneur. और HFH night एक है जिन्होंने बहुत बढ़िया entrepreneur को डिफाइन कर रखा है। Entrepreneurs are a specialised group of person who bear risk and deal with uncertainty. बहुत ही बढ़िया मतलब है, यानी कि entrepreneur वो ऐसे पर्सन्स होते हैं जो कि अपना रिस्क उठाते हैं और जो भी अनसर्टिनिटी है, यानी कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, फ्यूचर में कुछ भी अगर उल्टा सीधा होता है बिजनेस के साथ, तो वो सारा कुछ खुद ही उठाते हैं, वो होते हैं entrepreneur. तभी हर कोई entrepreneur नहीं बन सकता। Entrepreneur बहुत कम लोग बन सकते हैं जिनमें दम हो रिस्क उठाने का और फ्यूचर में अगर फेल भी हो जाए तो उसको बियर करने का वो दम हो, तभी entrepreneur वो बनते हैं। और entrepreneur इसलिए बहुत कम जने बन सकते हैं। तो अब समझ लेते हैं New कॉन्सेप्ट, आज के ज़माने का क्या कॉन्सेप्ट है entrepreneur का। Entrepreneur वो होते हैं जो कि नई सिचुएशन को फाइंड करते हैं, इन्वायरमेंट में नया सेक्टर या नई इंडस्ट्री या नया जो भी कुछ भी आने वाला है, जैसे कि क्या फैशन चल रहा है आजकल, जैसे कि अभी मैंने जैसे बताया जोमेटो ने जैसे कि अभी करा डिलीवरी ऐप करी है, और भी ऐसे बहुत सारे हैं जैसे कि पेटीएम है, ऐसे अनअकैडमी है, बहुत सारे ऐसे हैं जो कि कुछ नया लाते हैं, कुछ नई चीज़ लाते हैं, वो होते हैं entrepreneur. तो entrepreneur जो है, नया कॉन्सेप्ट क्या है entrepreneur का, जो कि प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो छांटते हैं अपॉर्चुनिटी मार्केट में क्या है और फिर वो इन्वेस्टमेंट करते हैं प्रॉफिटेबल जो हो, जो उसको फ़ायदा दे। फिर वो क्या करते हैं, फिर वो अपना मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइज को स्टार्ट करते हैं, उसको एक्सप्लोर करते हैं, जैसे कि इन्वेस्टमेंट छानी, उसको फिर उसको स्टार्ट करते हैं, फिर उसको इंडस्ट्री से जो लाइसेंस लेने होते हैं वो लेते हैं, और जो पर्सनल गारंटीज होते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, यानी कि जो पैसे लेने होते हैं, जो लोन लेना होता है वो लेते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, और उनको प्रॉमिस करते हैं कि कैपिटल अगर कम होगी तो मैं देने को तैयार हूँ, टेक्निकल नो how लेते हैं। तो ये होते हैं entrepreneur. यानी कि कुल मिला के जो इंडस्ट्री को आजकल जो न्यू कॉन्सेप्ट है वो entrepreneur का ये है, जो इंडस्ट्री को स्टार्ट करते हैं, कोई इंडस्ट्री बनाते हैं मैन्युफैक्चरिंग की, जो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस करते हैं, तो उसमें इंडस्ट्री में मतलब जो भी है इंडस्ट्रियल जो होते हैं ना, वो entrepreneur है आजकल के ज़माने का नया कॉन्सेप्ट जो है। तो इस वीडियो को समराइज़ करें तो entrepreneur का मतलब होता है entrepreneur वो पर्सन जो कि अपना बिजनेस या कुछ अपना कोई भी इंडस्ट्री, कोई नया चीज़ मार्केट में या कोई भी बिजनेस में लाते हैं, खुद अपना रिस्क उठा के, और रिस्क के साथ साथ अपनी फ्यूचर में जो अनसर्टिनिटी होने वाली है वो भी उठा के अपने खुद से जो बिजनेस स्टार्ट करते हैं वो होते हैं entrepreneur, जिसको हम बोलते हैं। और जो entrepreneur जो बिजनेस करते हैं उसको बोलते हैं entrepreneurship, जिसको हम स्टार्टअप भी बोलते हैं। तो entrepreneur, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा वीडियो को, और entrepreneur का मतलब पूरी अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को पूरी फैला दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thank you so much.